आपने कई बार ये देखा होगा कि हाइडॉलिक मसीन के अंदर भारी से भारी समान को डालने पर वो सबी चीजों को कुचल कर रख देता है लेकिन तब क्या होगा जब इसी मसीन के अंदर बहुत सरे सीट आप पेपर को डाला जाएगा तब कि है हैडुलिक मसीन इसे भी दबा पाएगा और तब क्या होगा जब हैडुलिक मसीन के अंदर 2021 में बने जैक और दूसी तरफ 1950 में बने जैक को रखा जाएगा तब कि 2021 वला ज्यादा भार सह पाएगा या 1950 वला इन दोलों में कौन जीतेगा और कौन ज्यादा मजबूत होगा और क्या होगा जब समसेंग गलेक्सी फोल्ड आइफोन 11 प्रो मैक्स और नोक्या 310 को 20 मंजिला उपर से नीचे गिराया जाएगा तब कौन सर्वाइब कर पाएगा और कौन तूट जाएगा तो आज मैं आपके लिए यूटूब के साथ सबसे अमेजिंग एक्सपर करें मुझे यह सवाल कई वारा था बर जवाब नहीं मिला लेकिन इस सवाल का जवाब टेक रेक्स यूटूब चैनल वानों ने दे दिया कैसे तो चलिए देखते हैं सबसे पहले इन्होंने 100 चार्जर को ले लिया और फिर सभी 100 चार्जरों के वार को छील कर उन्हें एक स इस सारे 100 चार्जर वाले स्विच को अन कर लिया जाता है और पहले आइफोन को एक सिंगल चार्जर से चार्ज किया जाता है और दूसरे वाले आइफोन को बड़े वाले चार्जर यानि की 100 चार्जर वाले सप्लाई से चार्ज किया जाता है जैसे ही 100 चार्जर वाला आइ आईफोन तीन परसेंट चार्ज भी हो चुका होता है 5 परसेंट भी हो जाता है लेकिन सिंगल चार्जर वाला आईफोन अभी खुलता तक नहीं है और जब इसको हास से स्वीच अन किया जाता है तब जाके स्वीच अन होता है और खुलने पर यह 2 परसेंट चार्जर पर होता यानि कि single charger वाला iPhone काफी कम रखता से charge हो रहा है और 100 charger वाला iPhone काफी fast तरीके से charge हो रहा है लेकिन ट्विश्ट तो तब आती है जब जैसे ही दोनों 90 के ऊपर पहुचते हैं दोनों की charging speed एक समान हो जाती है जहां 100 charger वाला iPhone 97 होता है वज़ single वाला iPhone 93 तक charging पहुच चुका होता है यानि पहले तो 100 charger वाला iPhone काफी speed से charge होता है बट लास्ट तक आते आते दोनों की speed ही एक समान हो जाती है iPhone 11 versus Nokia 3310 versus car दोस्तों car काफी भारी होते हैं और उतने ही कठोर उनके tire भी होते हैं अगर इनके नीचे कोई आ जाये तो उसका भड़ता बन जाता है लेकिन क्या होगा जब iPhone 11 और Nokia 3310 को इसके अंदर रखा जाएगा क्या ये car इन्हें भी क्रस्क कर पाएगी या फिर नहीं चलिए देखते हैं तो सबसे पहले iPhone 11 को इसके tire के नीचे रखा जाता है और car को चलाया जाता है पहले तो iPhone सीधा होता है लेकिन फिर गिर जाता है इसलिए car उसके उपर से ही चली जाती है और जब iPhone को देखा जाता है तब उसके पिछले वले हिस्से का भड़ता बन गया होता है और उसमें crack भी आ चुके होते है और अवराल iPhone कुछ ऐसा दिखता है फिर अगली बार Nokia 3310 के इसके अंदर रखा जाता है और car को इसके उपर से गुजारा जाता है तो Nokia भी उल्टा होने की वज़़े से जमीन पर गिर जाता है और car उसके उपर से चली जाती है जिसकी वज़़े से Nokia के पीछे का हिस्सा तूट जाता है लेकिन जब उससे देखा जाता है तब वो काम कर रहा होता है और overall वो कुछ ऐसा दिखता है Hydraulic Machine versus Seat of Papers Hydraulic Machine के बारे में तो आप सब जानते ही होंगे जिसके सामने भाली से भाली चीज़े भी फेल हो जाती है जैसे कि आप इस 4 kg वाल को ही देख लो जिसको Hydraulic Machine के अंदर रखकर उसे Hydraulic से दबाया जाता है तब वो भी तूटकर अलग अलगो जाता है और जब एक इनसान के Bones को इसके अंदर रखा जाता है तब ये Bones को भी छोड़ता नहीं है और उससे भी तोड़कर अलग अलग कर देता है फैक्ट ये है कि इनसानी Bones को पत्थर से भी ज़्यदा मजबूत माना जाता है और Hydraulic Machine इसे भी चूर चूर कर देता है अगली बार दुबारा से एक मिटर रॉस को इसके अंदर रखा जाता है और उसे दबाया जाता है तब Hydraulic के प्रेसर लगाने पर रॉड भी धीरे-धीरे मुडने लगता है और फिर बहुत ज़्यदा प्रेसर लगाने पर लोह का रॉड मूल कर बाहर की तरफ फेका जाता है तो आप समझी सकते हो कि Hydraulic Machine कितना powerful होता है लेकिन क्या होगा जब इसी Hydraulic Machine के अंदर बहुत सरे सीट आउ पेपर को डाला जाएगा क्या Hydraulic Machine इसे भी पहले की तरह कुछल देगा या फिर कुछ और होगा चलिए इस experiment को देखते हैं तो सबसे पहले 1000 effort size के पेपर को लिया जाता है और Hydraulic Machine के अंदर उसे रख दिया जाता है फिर Hydraulic Machine को सुरू किया जाता है तो Hydraulic Machine कुछ अंदर जाता है फिर रुख जाता है इसलिए अब की बार एक लोहे को इसके उपर रखा जाता है फिर वापस से दबा जाता है इस बार hydraulic machine कुछ अंदर जाता है लेकिन फिर वापस से रुख जाता है इसलिए इस बार बहुत ही पतले मंटल को सीधा रखकर प्रेस किया जाता है तो बहुत ही ज़्यादा प्रेस लगाने पर उपर से कुछ पेज फड़ जाते हैं फिर चाहे सीडी हो या फिर एक काच का बाटल ये सबी को ब्लास्ट कर देता है पर क्या होगा जब इसी गैस टॉर्च के सामने अंडे को रखा जाएगा क्या है उसे भी जला देगा या फिर कुछ और होगा क्योंकि आपको पता होगा कि अंडे का सिल्स कैलसियम का बना होता है और कैलसियम मुस्क्री हमारे हड्डियों में पाया जाता है जिसको काफी मजबूत मना जाता है तो चलिए इस एकस्परिमेंट को देखते हैं ताकि वो गिरे ना और एक जगर सीधा टिका रहे फिर एक गैस टॉर्स से इसको जलाया जाता है और आप खुदी देख लीजिए कि रिजल्ट क्या आता है जायन्ट हैमर वर्सेस 50 mm बुलेट पूर ग्लास बुलेट फूर्फ ग्लास कितना ज़्यादा मजबूत होता है यह मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है लेकिन क्या बुलेट फूर्फ ग्लास को इतने भाड़ी भर काम हैमर से हीट किया जाएगा तब क्या बुलेट फूर ग्लास इसको समाल पाएगा इंडियन हैकर के दोरा किया गया है सबसे पहले कुछ इस तरह से कई सारे इटो को एक के ऊपर एक रख दिया जाता है और इस पर दो ब्लिट ब्लूट ग्लास को रख दिया जाता है और सबसे पहले इस बड़े से हैमर से हीट करने का फैसला किया जाता है और इस बड़े से हैमर से इसको हिट किया जाता है और हिट करने के बाद जब इसे देखा जाता है तब उपर वाला ग्लास बिल्कुल सेफ होता है लेकिन नीशे वाले में क्रैक आजाता है लेकिन कोई भी ग्लास तूटता नहीं है इसलिए अब की बार दूसरी बार उसी हैमर से जोर से हीट किया जाता है और हीट करने के बाद जब वापस से चेक किया जाता है तब वही पहले की तरह ही इसका हाल होता है पहले वाले ग्लास को तो कुछ भी नहीं होता है जैसा कि आप इस स्कीन पर भी देख सकते हो लेकिन दूसरे वाले में क्रैक आ जाता है सब को लगता है कि साथ इटे इतने ऊचे होने की वज़र से ग्लास नहीं तूट रहा है इसलिए एक-एक इटे को हता दिया जाता है और दोनों को वापस से रखा जाता है और इस बार हैमर की नोक वाले हिस्से को ग्लास के सामने रखकर हीट किया जाता है जाने कि इस बार फोर्ज ज़्यादा लगती है लेकिन हीट करने के बाद जब इसे चेक किया जाता है तब इस बार भी ग्लास नहीं तुटता है दोस्तों क्या होगा जब एक iPhone को 20 मंजला उपर से नीचे गिराया जाएगा और क्या होगा जब उसी जगह से Nokia 3310 को नीचे की तरफ गिराया जाएगा क्या इस बार Nokia सर्वाइब कर पाएगा तो चलिए इस experiment को देखते हैं तो इस experiment को एक बार फिर से टेक रेक्स यूटूब चैनल वारों ने किया है तो सबसे पहले iPhone 11 Pro Max को लिया जाता है और आप खुदी देख सकते हो कि यह बिल्कुल नया और फ्रेस होता है फिर उसे 20 मंजला उपर से छोड़ दिया जाता है जैसे ही phone को छोड़ा जाता है वो सीधा जाकर नीचे की तरफ गिड़ता है और फिर जब नीचे जाकर इससे चेक किया जाता है तब यह phone जमीन पर पड़ा होता है लेकिन उसका skin आप देख सकते हो कि skin damage हो चुका होता है बटो काम कर रहा होता है और जब पीछे की तरफ किया जाता है तब यह पूरी तरीके से damage हो चुका होता है अब की बार Samsung Galaxy Fold को उसी जगह से नीचे की तरफ छोड़ा जाता है लेकिन उससे पहले आप देख सकते हो कि फोन एक्चलियों बिल्कुल नया फोन होता है और अच्छे से काम कर रहा होता है फिर इसके बाद इसको भी उसी जगह से छोड़ा जाता है और फोन सीधा नीचे जाता है और सीडियों से टककर खा कर दूसरे साइड में फिरका जाता है और फिर जब फोन के पास जाया जाता है तब उसका स्क्रीन ग्लो कर रहा होता है लेकिन स्रिफ एक ही पार्ट ग्लो कर रहा होता है और छोड़ने के बाद जब नोक्या के पास जाकर उसे चिक किया जाता है तब उसके सारे पार्ट्स अलग-अलग हो चुके होते हैं और फोन की बैटरी भी इसमें से कहीं निकल चुकी होती है और कवर पर भी क्रैक आ चुका होता है दोस्तों क्या होगा दब जो 2021 के जैक को और 1970 के जैक को 20 तन के हडरोलिक मसीन के अंदर रखकर उसे दबाया जाएगा क्या नया वाला जैक ज्यादा मजबूत होगा जैफिक पुराना वाला जैक ज्यादा मजबूत होगा चले इस Amazing Experiment को देखते हैं तो सबसे पहले 2021 में बने जैक का Hydraulic Machine के अंदर रखकर उससे दबाया जाता है और जैसे ही Hydraulic Machine सुरू होती है तब जैक भी रुका होता है और 13376 के जी के भार को समालने के बाद जैक धिरे धिरे अंदर की तरफ जाने लगता है और जब इसको चेक किया जाता है तब इसका जैक को उठाने वाला हिस्सा काम नहीं कर रहा होता है और वो पूरी तरीके से बेकार हो जुका होता है फिर अपकी बार 1970 में बने जैक को Hydraulic Machine के अंदर रखा जाता है लेकिन जब जैक को वापस से सुरू किया जाता है और उससे उठाने की कोशिस किया जाता है तब वो काम कर रहा होता है और जैक उपर की तरफ उठने लगता है तो आप देखी सकते हूँ कि नए जैक और पुराने जैक में कौन ज़्यादा मजबूत होता है तो आपको कौन सी experiment सबसे सांदार और इंट्रेस्टिंग लगी मुझे comment करके जरूर बताना और अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा ते वीडियो का लायक जरूर कीजेगा और चैनल को भी subscribe जरूर कर जीजेगा क्योंकि आपके लिए ऐसे ही वीडियो में लाता रहता हूँ आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले किसी मज़ेदार वीडियो में सब ते के लिए अपना ध्यान रखिए